नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, मैं आप लोगों को NCERT book class tenth Hindi chapter आठ, पुष्प की अभिलाषा पद्यांशों पर आधारित प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। प्रश्न नंबर एक, चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊं, चाह नहीं प्रेमी माला में विद प्यारी को ललचाऊं, चाह नहीं सम्राटों के शव पर हे हरि डाला जाऊं, चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़े भाग पर इठलाऊं, मुझे तोड़ लेना बनमाली उस पथ में देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पर जावे वीर अनेक। उत्तर, चा इच्छा सुरबाला देवबाला विंद गुथकर सौ मृत शरीर इठलाऊं इतराऊं अभिमान करूं। संदर्भ, प्रस्तुत कविता हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्यखंड में संकलित और माखनलाल चतुर्वेदी द्वारा रचित पुष्प की अभिलाषा शीर्षक कविता से अवतरित है। यह कविता चतुर्वेदी जी की युग चरणा नामक काव्य संग्रह से संग्रहित है। प्रसंग, इन पंक्तियों में कवि ने पुष्प के माध्यम से देश पर बलिदान होने की प्रेरणा दी है। व्याख्या, कवि अपने देश प्रेम की भावना को पुष्प की अभिलाषा के रूप में व्यक्त करते हुए कहता है कि मेरी इच्छा किसी देवताओं देववाला के आभूषणों में गुथे जाने की नहीं है। मेरी इच्छा यह नहीं है कि मैं प्रेमियों को प्रसन्न करने के लिए प्रेमी द्वारा बनाई गई माला में पिरोया जाऊं और प्रेमिका के मन को आकर्षित करूं। हे प्रभु, न ही मेरी यह इच्छा है कि मैं बड़े बड़े राजाओं के शवों पर चढ़कर सम्मान प्राप्त करूं। मेरी यह कामना भी नहीं है कि मैं देवताओं के सिर पर चढ़कर अपने भाग्य पर अभिलाषा करूं। भाव यह है कि इस संसार इस प्रकार भाव यह है कि इस प्रकार के किसी भी सम्मान को पुष्प अपने लिए निरर्थक समझता है। पुष्प उपवन के माली से प्रार्थना करता है कि हे माली, तुम मुझे तोड़कर उस मार्ग में डाल देना जिस मार्ग से होकर अनेक राष्ट्रभक्त वीर मातृभूमि पर अपने प्राणों का बलिदान करने के लिए जा रहे हों। फूल उन वीरों की चरण रज का स्पर्श पाकर भी अपने को धन्य मानेगा, क्योंकि उनके चरणों पर चढ़ता ही देश के बलिदानी वीरों के लिए उनकी सच्ची श्रद्धाली श्रद्धांजलि है। काव्यगत संदर्भ नंबर एक, कवि ने फूल के माध्यम से अपने देश प्रेम की भावना को व्यक्त किया है। नंबर दो, कवि किसी राजनेता की भांति सम्मान प्राप्ति की अपेक्षा देश की रक्षा के लिए निस्वार्थ प्राण उत्सव करने में गौरवान मानता है। नंबर तीन, भाषा सरल खड़ी बोली। नंबर चार, शैली प्रतीकात्मक, आत्मपरक तथा भावनात्मक। नंबर पाँच, रस वीर। नंबर छः, गुण ओज। नंबर सात, शब्द शक्ति अभिधा एवं लक्षणा। नंबर आठ, अलंकार पद में सर्वत्र अनुप्रास और पुनरुक्ति प्रकाश। नंबर दस, छंद तुकांत मुक्त। नंबर ग्यारह, जवानी। प्रश्न नंबर एक, प्राण अंतर में लिए पागल जवानी, कौन कहता है कि तू विधवा हुई खो आज पानी। चल रही घड़ियाँ चले नभ के सितारे, चल रही नदियाँ चले हिमखंड प्यारे, चल रही हैं सांस फिर तू ठंड ठहर जाए, दो सदी पीछे की तेरी लहर जाए, पहन ले नर मुंड माला उड़ उठ स्वमुंड सुमेरु कर ले। भूमि सा तू पहन बाना आज धानी, प्राण तेरे साथ आए उठ री जवानी। उत्तर, विधवा निस्तेज के लिए प्रयुक्त, पानी तेज स्वाभिमानी के लिए प्रयुक्त, चल रही घड़ियाँ लहर जाए सबसे गति है और तेरी प्रगति रुक जाए, यह कैसे संभव है? दो सदियों के बाद तेरी उमंग जागे, यह ठीक नहीं। स्वमुंड सुमेरु कर ले, अपने सिर को मुंड माला का सबसे बड़ा दाना बना ले, जीने की ममता त्याग दे, भूमि सा आज धानी जैसे लहरा लह लहाते हुए धानों की हरियाली में धरती का जीवन झलकता है, उसी प्रकार अपनी निस्तेज निस्तेज उदास जवानी को जीवन दो। संदर्भ, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित और श्री माखनलाल चतुर्वेदी द्वारा रचित जवानी कविता से उदित है। यह कविता श्री माखनलाल चतुर्वेदी जी की संग्रह हिमकिरीटिनी से ली गई है। विशेष, इस शीर्षक के अंतर्गत आने वाले समस्त पद्यांशों के लिए यही संदर्भ प्रयुक्त होगा। प्रसंग, इस पद में देश की युवा शक्ति में उत्साह का संचार करते हुए उसे देशोत्थान के कार्यों में प्रवृत्त होने का आह्वान किया गया है। कवि युवाओं को संबोधित करता हुआ कहता है। व्याख्या, अरे युवकों की पागल जवानी, तू अपने भीतर उत्साह एवं शक्ति रूपी प्राणों को समेटे हैं। यह कौन कहता है कि तूने अपना पानी तेज रूपी पति खो दिया है और तू विधवा होकर निस्तेज हो गई है। मैं आज जिधर भी दृष्टिपात करता हूँ उधर गति ही गति देखता हूँ। घड़ियाँ अर्थात समय निरंतर चल रहा है। आसमान के सितारे भी गतिमान है, नदियाँ निरंतर प्रवहमान है और पहाड़ों पर बर्फ के टुकड़े सरक सरक कर अपनी गति का प्रदर्शन कर रहे हैं। प्राणी मात्र की साँसें भी निरंतर चल रही हैं। इस सर्वत्र गतिशील वातावरण में ऐसा कैसे संभव हो सकता है कि तू ठहर जाए? इस गतिमान समय में यदि तू ठहर गई तो तुझमें गति का ज्वार भाड़ा भाटा न आया तो तू दो शताब्दी पिछड़ जाएगी। समय बीत जाने पर जब तुझमें तरंगे उठेगी तो उस तरंगों में दो शताब्दी पीछे वाली गति होगी, अर्थात जवानी के अलसा जाने पर देश की प्रगति दो शताब्दी पिछड़ जाएगी। हे नवयुवकों की जवानी, तू उठ और दुर्गा की भांति मनुष्यों के मुंडों की माला पहन ले। नरमुंडों की इस माला में तू अपने सिर को सुमेरु बना, अर्थात बलिदान के क्षेत्र में तू सर्वोपरि बन। यदि बन, यदि आज समर्पण की आवश्यकता पड़े तो तू उससे पीछे मत हटना। जिस प्रकार लहराते हुए धानों की हरियाली में धरती का जीवन झलकता है, ऐसे ही हे जवानी, तू भी उत्साह में भरकर धानी चुनकर ओढ़ ले। प्राण तत्व मेरे, प्राण तत्व तेरे साथ है। अतः हे युवकों की जवानी, तू आलस को त्याग कर उठ खड़ी हो और सर्वत्र क्रांति ला दे। काव्यगत संदर्भ। नंबर एक, इन पंक्तियों में कवि ने देश के युवा वर्ग का आह्वान किया है कि वह देश पर अपने को उत्सर्ग कर उसे स्वतंत्रता कराने। नंबर दो, भाषा सहज और सरल खड़ी बोली। नंबर तीन, शैली उद्बोधन। नंबर चार, रस वीर। नंबर पाँच, गुण ओज। नंबर छः, शब्द शक्ति अभिधा। नंबर शब्द शक्ति अभिधा लक्षणा एवं व्यंजना। नंबर सात, अलंकार अनुप्रास उपमा एवं रूपक। नंबर आठ, छंद तुकांत मुक्त। प्रश्न नंबर दो, द्वार बलि का खोल चल भूडोल कर दे, एक हिमगिरी एक सिर का मोल कर दे, मसल कर अपने इरादों से उठाकर दो हथेली है कि पृथ्वी गोल कर दे, रक्त है या है नसों में क्षुद्र पानी, जाँच कर तू शीश दे देकर जवानी। उत्तर, भूडोल पृथ्वी को कपाना, इरादे संकल्पों इच्छाओं विचारों क्षुद्र तुच्छ। प्रसंग, प्रस्तुत पंक्तियों के माध्यम से चतुर्वेदी जी देश के युवाओं वर्ग को उत्साहित कर रहे हैं कि वह देश की वर्तमान परिस्थिति को बदल दे। व्याख्या, चतुर्वेदी जी युवाओं का आह्वान करते हुए कहते हैं कि हे युवकों, तुम अपनी मातृभूमि के लिए बलिदान देने की परंपरा का द्वार खोलकर इस धरती को कंपायमान कर दो और हिमालय के एक एक कण के लिए एक एक सिर समर्पित कर दो। हे नौजवानों, तुम्हारे संकल्प बहुत ऊँचे हैं जिसे पूर्ण करने के लिए तुम्हारे पास दो हथेलियाँ हैं। अपनी उन हथेलियों को अपने ऊँचे संकल्पों के समान उठाकर तुम पृथ्वी को गोल कर सकते हो, अर्थात बड़ी से बड़ी बाधा को हटा सकते हो। हे वीरों, तुम अपनी सुव्यवस्थ युवा अवस्था परख अपने शीश देकर कर सकते हो। इस बलिदानी परीक्षण से तुम्हें यह भी ज्ञात हो जाएगा कि तुम्हारी धमनियों में शक्तिशाली रक्त दौड़ रहा है अथवा उनमें केवल शक्तिहीन पानी ही भरा हुआ है। काव्यगत संदर्भ, कवि के अनुसार युवक अपनी संकल्प शक्ति से सब कुछ बदल सकते हैं। नंबर दो, कवि द्वारा नवयुवकों में उत्साह का संचार किया गया है। नंबर तीन, भाषा विषय के अनुकूल शुद्ध परिमार्जित खड़ी बोली। नंबर चार, शैली उद्बोधन। नंबर पाँच, रसबीर। नंबर छः, गुण ओज। नंबर सात, शब्द शक्ति व्यंजना। नंबर आठ, अलंकार अपने इरादे सी उठाकर मैं उपमा तथा संपूर्ण पद में अनुप्रास। नंबर नौ, छंद तुकांत मुक्त। नंबर प्रश्न नंबर तीन, वह कली के गर्भ में फल रूप में अरमान आया, देखे तो मीठा इरादा किस तरह सिर तान आया, डालियों ने भूमि रुख लटका दिया फल देख अली, मस्तकों को दे रही संकेत कैसे वृक्ष डाली फल दिए या सिर दिए तरु की कहानी, गथकर युग में बताती चल जवानी। उत्तर, कली के गर्भ से कली के अंदर से अरमान अभिलाषा आली सखी। प्रसंग, कवि ने अपनी ओजस्वी वाणी से वृक्ष और उसके फलों के माध्यम से युवकों में देश के लिए बलिदान होने की प्रेरणा प्रदान की है। व्याख्या, हे युवकों, फल के भार से लदे हुए वृक्षों की ओर देखो, वह पृथ्वी की ओर अपना मस्तक झुकाए हुए हैं। कली के भीतर से झांकते फल कली के संकल्पों अरमानों को बता रहे हैं। तुम्हारे हृदय से भी इसी प्रकार बलिदान हो जाने का संकल्प प्रकट होना चाहिए। यह तो बहुत ही प्यारा संकल्प है, इसलिए पुष्प कली गर्भ से सिर उठाए हुए हैं। जब फल पक गए तब डालियों ने पृथ्वी की ओर झुक सिर झुका दिया है। अब ये फल दूसरों के लिए अपना बलिदान करेंगे। हे मित्र नौजवानों, वृक्षों की यह शाखाएँ तुम्हें संकेत दे रही हैं कि औरों के लिए मर मिटने को तैयार हो जाओ। वृक्षों ने फल के रूप में अपने सिर बलिदान हेतु दिए हैं। तुम भी अपना सिर देकर वृक्षों की इस बलिदान परंपरा को अपने जीवन में उतारो, आचरण में ढालो और युग की आवश्यकता अनुसार स्वयं को उसकी प्रगति रूपी माला में गुथते हुए आगे बढ़ते रहो। काव्यगत संदर्भ नंबर एक, प्रस्तुत अंश द्वारा कवि युवाओं को यह संदेश देते हैं कि जिस प्रकार वृक्ष अपने फल स्वयं नहीं खाते, उसी प्रकार तुम्हें भी अपनी जवानी परहित में लगानी चाहिए। नंबर दो, भाषा सरल खड़ी बोली। नंबर तीन, शैली उद्योधर। नंबर चार, रसबीर।
नंबर पाँच, गुण ओज। नंबर छह, शब्द शक्ति व्यंजना। नंबर सात, अलंकार अनुप्रास उपमा एवं रूपक। नंबर आठ, छंद मुक्त तुकांत। प्रश्न नंबर चार, स्वा, स्वान के सिर हो चरण तो चाटता है, भौंक ले क्या सिंह को वह डांटता है। रोटियाँ खाती है साहस खो चुका है, प्राणी हो पर प्राण से वह जा चुका है। तुम न खो खेलो ग्राम सिंहों में भवानी, विश्व की अभिमान मस्तानी जवानी। उत्तर, श्वास कुत्ता, ग्राम सिंह कुत्ता, भवानी दुर्गा रूपी जवानी। प्रसंग, इन पंक्तियों में कवि ने स्वाभिमान के महत्व पर प्रकाश डालते हुए युवकों से उसे किसी भी कीमत पर न खोने का आह्वान किया है। व्याख्या, कवि कहता है कि कहने को सिर तो कुत्तों का भी होता है, पर उसमें स्वाभिमान तो नहीं होता। वह तो अपनी क्षुधापूर्ति के लिए दूसरों की चाटुकारी करता फिरता है और उसके पैरों को चाटता रहता है। इसलिए स्वाभिमान के अभाव में उसका, उसकी वाणी में कोई शक्ति नहीं रह जाती। कुत्ता चाहे कितना ही जोर से भौंक ले, किंतु उसमें इतना साहस ही नहीं होता कि उसके भौंकने से सिंह डर जाए, क्योंकि दूसरों की रोटियाँ खाते ही उसका स्वाभिमान नष्ट हो जाता है। उसमें साहस नहीं रह जाता। इस प्रकार जीवित होने पर भी वह मरे हुए के समान हो जाता है। अतः हे देश के शक्ति स्वरूप नवयुवकों, तुम्हें अपने स्वाभिमान की रक्षा करनी है और पराधीन नहीं रहना है। कुत्तों की भांति रोटी के टुकड़ों के लिए अपने स्वाभिमान को नहीं खोना है। तुम्हें अपनी प्रचंड दुर्गा जैसी असीम शक्ति को आपसी झंझटों में नष्ट नहीं करना है, अपितु उसे देश के दुश्मनों के संहार में लगाना है। तुम्हारी ऐसी मन मस्तानी जवानी का सारी दुनिया लोहा मानती है। काव्यगत संदर्भ, यह नंबर एक, यहाँ कवि ने युवकों को कायरता और चाटुकारिता से बचकर स्वाभिमान से जीने और देश के हित में कार्य करने की प्रेरणा दी है। नंबर दो, सांस श्वास कुत्ता यहाँ उन लोगों का प्रतीक है जो अंग्रेजों की रोटी खाकर उनके हाथों की कठपुतली बने हुए हैं। नंबर तीन, भाषा परिमार्जित खड़ी बोली। नंबर चार, शैली उद्योधर। नंबर पाँच, रस वीर। नंबर छः, गुण ओज। नंबर सात, अलंकार अनुप्रास रूपक और उपमा। नंबर आठ, छंद मुक्त की और तुकांत। नंबर नौ, भाव साम्य स्वाभिमान को जीवन का प्रतीक बताते हुए गुप्त जी ने कहा, जिसमें न निज गौरव तथा निज जाति का अभिमान है वह नर नहीं है, पशु निरा और मृतक समान है। प्रश्न नंबर पाँच, हे यह।
न मग है और न चरण की रेखी रेखियाँ हैं। बलि दिशा की असम रे अस, अमर देखा देखिया है। विश्व पर पद में पद से लिखे कृति लेख है यह, धरा तीर्थों की दिशा की मेख है ये। प्राण रेखा खींच दे उठ बोल रानी, री मरण के मोल की चढ़ती जवानी। उत्तर, मग मार्ग तव तुम्हारी रेखिया रेखाएँ, बलि दिशा बलिदान की दिशा, कृति लेख कर्मों के लेख। प्रसंग, इन पंक्तियों में कवि नवयुवकों को अपने महान और बलिदान पूर्वजों के बनाए और दिखाए गए मार्ग पर चलने की प्रेरणा प्रदान करता है। व्याख्या, मेरे देश के नवयुवकों, जिस मार्ग पर तुम चलते हो वह कोई साधारण मार्ग नहीं अपितु तुम्हारे पूर्वज द्वारा चरणों की रेखाओं से निर्मित आदर्श मार्ग है। जिस आदर्शों के आधार पर हम अपने जीवन का निर्माण करते हैं वह सभी आदर्श तुम्हारे सदृश युवा पुरुषों के द्वारा निर्मित है। यह मार्ग बलिदान का आदर्श मार्ग है, जिसको देखकर युगों युगों तक लोग स्वयं ही बलिदान के लिए प्रेरित होते रहेंगे। कवि कहता है कि इस बलिदान पथों का निर्माण उत्साहित नवयुवकों ने किया है। कर्मशील नवयुवकों ने अपने सत्कार रूपी पदों से इन विश्व मेघों का निर्माण किया है। अतः यह कर्मशील युवकों के कर्म के लेख हैं, जो बलिदान के मार्ग पर चलने वाले युवकों का मार्गदर्शन करते हैं। यह बलिदान के मार्ग संसार के तीर्थों की दिशा बताते बताने वाली कील दिशा सूचक है। युवक जिन स्थानों पर अपना बलिदान करते हैं वह स्थान पृथ्वी पर बलिदान के तीर्थ पवित्र स्थान समझे जाते हैं। कवि अंत में कहता है कि हे उत्साहपूर्ण जवानी रूपी रानी, आज तू अपने प्राणों का बलिदान देकर विश्व के युवकों के बलिदान की नई रेखा खींच दे, अर्थात एक नया प्रतिमान बना दे। हे युवकों, तुम उठो और संसार को बता दो कि जवानी की महत्ता देश के लिए मर मिटने में ही है। काव्यगत संदर्भ नंबर की युवा शक्ति के बलिदान से ही नए आदर्शों का निर्माण हुआ करता है। नंबर दो, युवकों की जवानी का महत्व त्याग बलिदान से ही माना जाता है। नंबर तीन, यहाँ राष्ट्र कल्याण के लिए बलिदान का पथ प्रसंग करने की बात कह कह कर कवि ने अपनी देशभक्ति का पावन भाव व्यक्त किया है। नंबर चार, भाषा सरल खड़ी बोली। नंबर पाँच, शैली प्रतीकात्मक और उद्योतनात्मक। नंबर छः, रस वीर। नंबर सात, गुण ओज। नंबर आठ, अलंकार पद के सर्वत्र रूपक और अनुप्रास। नंबर नौ, छंद तुकांत मुक्तक। नंबर दस, भाव साम्य महाकवि निराला जी मातृभूमि पर अपने सर्वस्व को अर्पित करते हुए कहते हैं, नर जीवन के स्वार्थ सकल बलि हो तेरे चरणों पर, माँ मेरे श्रम संचित सब फल।
प्रश्न नंबर छह, टूटता जुटता समय भूगोल आया, गोद में मड़िया समेट खगोल आया। क्या जले बारूद हिम के प्राण पाए, क्या मिला जो प्रलय के सामने में आए। धरा यह तरबूज है दो फाक कर दे, चढ़ा दे स्वतंत्र प्रभु पर अमर पानी। विश्व मानो तू जवानी है जवानी। उत्तर भूगोल, भूमंडल मंडिया, भूमंडल मड़िया, ग्रह नक्षत्र, खगोल, आकाश मंडल, हिम के प्राण पाए, ठंडी होकर स्वतंत्रता, स्वतंत्र प्रभु, स्वतंत्रता रूपी ईश्वर। प्रसंग, कवि ने युवकों को देश के गौरव की रक्षा के लिए देश में क्रांतिकारी परिवर्तन लाने के लिए उन्हें प्रेरित और प्रोत्साहित किया है। व्याख्या, चतुर्वेदी जी कहते हैं कि हे युवकों, समय का भूगोल हमेशा एक जैसा नहीं रहा। तुमने जब जब क्रांति की है तब तक यह टूटा है और जुटा है, अर्थात नए नए राष्ट्र बने हैं। तुम्हारी क्रांति का सत्कार करने के लिए ही यह ब्रह्मांड अनेक रंग बिरंगे तारा रूपी मणियों को अपनी गोद में लेकर पकड़ प्रकट हुआ है। अतः तुम्हारा स्वभाव इतना ओजस्वी होना चाहिए जिससे कि विश्व का मानचित्र और इतिहास बदला जा सके। हे युवकों, तुम्हें चाहिए कि तुम अपने जीवन की जगमहा जगमगाहट से देश से देश के गौरव को प्रकाशित करो, किंतु जिनके हृदय बर्फ की तरह ठंडे पड़ गए हैं वह उसी प्रकार क्रांति नहीं कर सकते जिस प्रकार की ठंडा बारूद नहीं जल सकता। हे युवकों, तुम यदि प्रलय की भांति पराधीनता और अन्याय के प्रति क्रांति नहीं कर सकते तो तुम्हारी जवानी व्यर्थ है। तुम चाहो तो पृथ्वी को भी तरबूज की तरह चीर सकते हो। हे देश के युवकों की जवानी, तू यदि देश की जवानी के देश की आज़ादी के लिए अपना रक्त रूपी अमर पानी दे दे तो तू अमर हो जाएगी और संसार में तेरा उदाहरण देकर तुझे सराहना जाएगा। काव्य का संदर्भ में कवि का मानना है कि विध्वंस की गोद में ही निर्माण के पुष्प खिलते हैं और प्रलय के बाद ही नई सृष्टि का निर्माण होता है। नंबर दो, युवा शक्ति के द्वारा ही परिवर्तन लाया जा सकता है, अतः युवा को क्रांति के लिए सदैव तैयार रहना चाहिए। नंबर तीन, भाषा प्रभाव पूर्ण सरल खड़ी बोली। नंबर चार, शैली प्रतीकात्मक और उद्योतनात्मक। नंबर पाँच, रस वीर। नंबर छः, छंद मुक्त तुकांत। नंबर सात, गुण ओज। नंबर आठ, शब्द शक्ति लक्षण एवं व्यंजना। नंबर नौ, अलंकार अनुप्रास उपमा एवं रूपक। नंबर दस, भाव साम्य। कविवर श्याम नारायण पांडे ने भी ऐसे ही भाव व्यक्त किए हैं। उस कालकूट पीने वाले के नयन याद कर लाल लाल डगडग ब्रह्मांड हिला देगा, जिसके ताड़वल ताड़ व का ताल ताल। प्रश्न नंबर सात, लाल चेहरा है नहीं पर लाल किसके, लाल खून नहीं अरे कंकाल किसके, प्रेरणा सोई है आटा दाल किसके, सिर न चढ़ पाया की छाया माल किसके, वेद की पाड़ी वेद की वाड़ी की हो आकाशवाणी, धूल है जो जम नहीं पाई है पाई जवानी। उत्तर, लाल लाल रंग पुत्र एक बहुमूल्य मणि, कंकाल हड्डी का ढांचा, छा छापा माल, तिलक एवं माला। प्रसंग, प्रस्तुत पद में कवि ने युवकों को प्रेरणा देते हुए उन्हें वीर पुरुषों के लक्षण समझाए हैं। व्याख्या, हे युवकों, यदि तुम्हारे खून में लाली नहीं है अर्थात तुम्हारा चेहरा ओज गुण से लाल नहीं है अर्थात देश के गौरव की रक्षा के लिए यदि तुमने बलिदान होने का उत्साह नहीं है तो तुम्हें भारत माता का लाल नहीं कहा जा सकता। तुम्हारे रक्त में यदि लालिमा नहीं है अर्थात उष्णता रूपी जोश नहीं है तो तुम्हारा अस्तित्व पंजर देश के किस काम आएगा। यदि देश पर बलिदान होने की तुम्हारी प्रेरणा सो गई है तो तुम्हारे यह शरीर शत्रु के लिए आटा दाल के रूप में भोज्य पदार्थ मात्र बनकर रह जाएँगे। तुम्हारे सिर की शोभा धार्मिक क्रिया कांडों के छापा तिलक लगाने से या माला धारण करने से नहीं बढ़ेगी, वरन देश पर बलिदान होने से बढ़ेगी। तात्पर्य यह है कि इन मार्मिक प्रतीकों का यह तक कोई मूल्य नहीं है जब तक मातृभूमि पर शीश चढ़ाने का भाव हृदय में न पैदा हो। कवि पुनः कहता है कि जिस कविता से युवकों में उत्साह न जगाया जा सके वह कविता भी निरर्थक है, भले ही वह पवित्र वेदों के उदित हो अथवा स्वयं देवताओं के मुख से निकली आकाशवाणी हो। काव्यगत सौंदर्य नंबर एक, यहाँ स्वाभिमान तथा बलिदान का महत्व समझाया गया है। नंबर दो, त्याग की भावना को ही प्रेम की शोभा बताया गया है। नंबर तीन, भाषा साहित्यिक खड़ी बोली। नंबर चार, शैली प्रभावमयी तथा ओज ओजपूर्ण। नंबर पाँच, रस वीर। नंबर छः, गुण ओज। नंबर छः, नंबर सात, छंद मुक्त तुकांत। नंबर आठ, अलंकार लाल चेहरा है नहीं फिर लाल किसके मैं अनुप्रास तथा यमक एक टूटता जुड़ता ही जवानी में सर्वत्र उपमा और रूपक की छटा। नंबर नौ, भाव साम्य बलिदान को महिमा मंडित करते हुए अनंत भी कहा गया है। त्याग बिना निष्प्राण प्रेम है, करो प्रेम पर प्राण निछावर। प्रश्न नंबर आठ, विश्व है असी का नहीं संकल्प का है, भय हर प्रलय का कोण कायाकल्प का है। फूल गिरते शूल सिर ऊँचा लिए हैं, रसों के अभिमान को नीरस किए हैं। खून हो जाए न तेरा देख पानी, मरण का त्योहार जीवन की जवानी। उत्तर, असी तलवार संकल्प दृढ़ निश्चय प्रलय क्रांति काया कल्प पूर्ण परिवर्तन क्रांति शूल कांटे रस सौंदर्य सिंगारित आनंद नीरस रसविहीन आभाहीन परास्त। प्रसंग इन पंक्तियों में कवि शक्ति को क्रांति का अग्रदूत मानते हुए युवकों को आत्म बलिदान की प्रेरणा दी है। व्याख्या कवि नवयुवकों को क्रांति के लिए उत्तेजित करते हुए कहता है कि क्या यह संसार तलवार है? क्या तलवार का है? क्या संसार को तलवार की धार या शस्त्र बल से ही जीता जा सकता है? नहीं, यह बात नहीं है। यह संसार दृढ़ निश्चय वाले व्यक्तियों का है, इसे उन्हीं के द्वारा ही जीता जा सकता है। प्रत्येक प्रलय का उद्देश्य संसार के अंदर पूर्ण परिवर्तन, क्रांति ला देना होता है। युवाओं, यदि तुम निश्चय करके नव निर्माण के लिए अग्रसर हो जाओ तो तुम समाज व व्यवस्था में प्रलय की तरह पूर्ण परिवर्तन कर सकते हो। अतः तुम्हें दृढ़ निश्चय, दृढ़ संकल्प के द्वारा नई क्रांति के लिए अग्रसर होना चाहिए। जब व्यक्ति के अंदर दृढ़ संकल्पों की कमी होती है तो उसका पतन हो जाता है। वायु के हल्के झोंके से ही फूल नीचे गिर जाते हैं और उनकी सुंदरता नष्ट हो जाती है, लेकिन कांटे आंधी और तूफान में भी गर्व से अपना सिर उठाए खड़े रहते हैं। हे युवकों, दृढ़ संकल्प से मर मिटने की भावना उत्पन्न होती है और ऐसे व्यक्ति कभी अपने इरादे से विचलित नहीं होते। कांटे फूलों की कोमलता और सरल सरसता के अभिमान को अपनी दृढ़ संकल्प शक्ति से चकनाचूर कर देते हैं। कविता जवानी को संबोधित करते हुए कहता है कि हे जवानी, देख तेरी नसों में रक्त में जो उत्साह रूपी उष्णता है, उस उत्साह के नष्ट हो जाने से तेरा रक्त शीतल होकर कहीं पानी के रूप में परिवर्तन न हो जाए, अर्थात तेरा जोश ठंडा न पड़ जाए। जीवन में जवानी उसी का नाम है जो मृत्यु को उत्सव और उल्लासपूर्ण क्षण समझे। जीवन में बलिदान का ही दिन ही जवानी का सबसे आनंदमय दिन होता है। काव्यगत संदर्भ। नंबर एक, दृढ़ संकल्प से ही क्रांति लाई जा सकती है। नंबर दो, परिवर्तन शस्त्र प्रयोग से नहीं, दृढ़ संकल्प से संभव है। नंबर तीन, नवयुवक अपने प्राणों का बलिदान करके विश्व का नवनिर्माण कर सकते हैं। नंबर चार, भाषा ओजपूर्ण खड़ी बोली। नंबर पाँच, शैली उद्योगनात्मक। नंबर छः, रसबीर। नंबर सात, छंद मुक्तक तुकांत। नंबर आठ, गुण ओज। नंबर नौ, शब्द शक्ति लक्षणा एवं व्यंजना अलंकार। संपूर्ण पद में उपमा और अनुप्रास। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.